JAI SHRI KRISHNA। कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पॉजिटिव रहें और अपने जीवन में बहुत ही पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ें। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके Channel spiritual love 1111 में। आज रीडिंग होगी सिर्फ और सिर्फ आपकी, आज किसी की कोई बात नहीं, सिर्फ आपकी बात होगी। आज आपकी पर्सनालिटी की, आपके व्यक्तित्व के, आपके अस्तित्व की बात होगी। आज आपके जीवन की सच्चाई आपके सामने रखी जाएगी और करेंटली जो भी चल रहा है उसको देखते हुए हम्म, आपको कोई ना कोई सजेशन भी दिया जाएगा जो कि एक तरीके से god guidance होगा आपके लिए, ठीक है। तो क्या है आपके जीवन की सच्चाई? आज आपको अपने बारे में जानना है। देखते हैं आप कितना खुद के बारे में जानते हैं। और एक बात, रीडिंग देखने से पहले आप जिनको भी मानते हैं, जिन भी देवी देवता को पूजते हैं, मानते हैं, उनका नाम रीडिंग देखने से पहले ज़रूर लिखना और रीडिंग सुनने के बाद आपसे रीडिंग कितनी रेजोनेट हुई ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताना, कितने परसेंट मैच हुई ये ज़रूर बताना। हम्म, हमें बहुत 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 अच्छा लगेगा। जैसे कि हम आप लोगों के लिए मेहनत करते हैं तो हमें भी खुशी होती है जब आप पॉजिटिव से कमेंट्स करते हैं। आप लोग जब शेयर करते हैं, लाइक करते हैं तो वो भी हमें दिखता है, किसने किसने शेयर किया ये भी हमें दिखता है, हमें सब दिखता है, ठीक है। तो हमें अच्छा लगेगा आप शेयर करेंगे तो हमें भी मोटिवेशन मिलेगा। हम्म, हाँ, तो आज आपको मन ही मन में 3 बार अपना नाम लेना है, अपने बारे में सोचकर एक ऑप्शन चूज़ करना है, उसके बाद आपको अपनी रीडिंग देखनी है, ठीक है। देखते हैं कि क्या व्यक्तित्व है आपका, कैसे व्यक्ति हैं आप। तो रीडिंग की शुरुआत करने से पहले चलिए 2 मिनट का मेडिटेशन कर लेते हैं। मेडिटेशन बहुत ज़रूरी है ना, मन को शांत करने के लिए आंखें बंद करिए। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्।
हे ईश्वर, मैं आपका हृदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, आभार व्यक्त करती हूँ। मैं ब्रह्मांड की सभी शक्तियों का नमन करता हूँ, वंदन करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ, हृदय से उनका आभार व्यक्त करता हूँ, क्योंकि आप सभी के आशीर्वाद से मैं अपने जीवन में बहुत खुश हूँ, बहुत स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ, पॉजिटिव हूँ और अपने जीवन में मैं आगे बढ़ रही हूँ, आगे बढ़ रहा हूँ। मेरे सारे कार्य बनते जा रहे हैं, लोग मुझे बहुत प्यार करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं। मेरे परिवार में परस्पर प्रेम बढ़ता जा रहा है। मेरे सारे काम सफल होते जा रहे हैं, मेरी इच्छाएं पूरी होती जा रही हैं। जो मैं पाना चाहती हूँ वो मुझे मिल रहा है और ये सब कुछ आपके प्रेम आशीर्वाद से हो रहा है। So thank you so much universe, thank you so much, I love you, I love you so much. Jai Shri Krishna. Option number one, कैसे हैं आप? I hope कि आप खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, पॉजिटिव होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। चलिए अब आप लिखिए कि हाँ, मैं बहुत खुश हूँ, स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ, पॉजिटिव हूँ और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रही हूँ, क्योंकि मेरे ऊपर ईश्वर का बहुत आशीर्वाद है। पॉजिटिव लिखेंगे तो पॉजिटिव ही होगा, नेगेटिव लिखेंगे तो नेगेटिव होगा, तो क्यों ना पॉजिटिव लिखा जाए। हम्म डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। आपका बहुत बहुत हार्दिक वंदन अभिनंदन है। आज हम किसी और की कोई बात नहीं करेंगे, आज सिर्फ आपकी बात होगी। व्यक्ति पूरा जीवन दूसरों के बारे में जानने में गुजार देता है, कभी खुद के बारे में नहीं जानना चाहता। मैं कौन हूँ, मैं क्यों हूँ यहाँ पे, मेरा क्या पर्पस है। इंसान ज़िंदगी भर दूसरों से प्रेम करता है और धोखे खाता है, रोता है, शिकायत करता है और ज़िंदगी यूं ही रो रो के गुजार देता है। कभी खुद से प्रेम नहीं करता, हाँ, कभी सेल्फ लव नहीं करता। तो आज की जो रीडिंग है ना, वो आपकी रीडिंग है, आपके व्यक्तित्व के, आपके अस्तित्व की रीडिंग है। कैसे व्यक्ति हैं आप, आज आपकी पोल खोलेंगे हम कि आप कैसे व्यक्ति हैं। लेकिन ये तो आप हमें बताएंगे कमेंट करके बाद में कि रीडिंग कितनी रेजोनेट हुई, रीडिंग कितनी सही थी, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले स्ट्रॉन्ग साइन की बात कर लेते हैं, उसके बाद रीडिंग की शुरुआत करते हैं। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि बहुत स्ट्रांग है और जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस भी है, मिथुन, तुला, कुंभ राशि।
टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी थोड़ी सी कम है। एरीज, लियो, सैजिटेरियस की एनर्जी भी थोड़ी सी कम है, ठीक है। डियर, आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी महीने की सोलह तारीख, पंद्रह तारीख, छः तारीख, इकतीस तारीख, बारह तारीख, उन्नीस तारीख, बाईस तारीख, सात तारीख, चार तारीख, तेरह तारीख, दस तारीख, एक तारीख, तीस तारीख। आपका बर्थ मंथ जुलाई, अप्रैल, जनवरी, जून और अक्टूबर हो सकता है, अगस्त, दिसंबर भी। हम्म, आपके नाम का पहला अक्षर एम, एम हो सकता है। एम से बहुत सारे प्यारे प्यारे नाम आते हैं। हम्म, एम हो सकता है, ओ हो सकता है, के हो सकता है, आर हो सकता है, पी हो सकता है, टी हो सकता है, डी हो सकता है, आई हो सकता है, वी हो सकता है, जी हो सकता है, एस हो सकता है, वाई हो सकता है, ठीक है। आपके नेम का इनिशियल। डियर, जितने लोग पाइल नंबर वन देख रहे हैं, अच्छा कभी-कभी आपको भी लगता होगा कि लोग तो मेरे साथ गेम खेलते ही खेलते हैं, वो बात तो अलग है, लेकिन ऐसा लगता है कि कुदरत भी मेरे साथ गेम खेलती है। आपकी ज़िंदगी पता है कैसी है? सांप सीढ़ी जैसी, जैसे सांप सीढ़ी वाला गेम होता है ना, ऐसी है। बहुत सोच समझ कर चलना पड़ता है, बहुत चलते हैं, बहुत चलते हैं, और अगर थोड़ा सा चूक गए और किसी सांप के मुंह के पास चले गए तो सीधे शुरू से ज़िंदगी शुरू हो जाती है। आपकी ज़िंदगी में स्टेबिलिटी है ही नहीं, है ही नहीं। हाँ, आपको एहसास हुआ इस चीज़ का कि जैसे कि हर पल ये कुदरत, ये प्रकृति, ये यूनिवर्स आपको कुछ सिखा रहा है। आपकी लाइफ को एक जगह स्थायी होने ही नहीं देता यूनिवर्स। जैसे कि एक स्टेबिलिटी नाम की चीज़ ही नहीं आपकी ज़िंदगी में। आज यहाँ कल वहाँ, रमता जोगी बहता पानी, इन दोनों की एक ही कहानी। आपको पता है इस तरह की बात आपसे क्यों कर रहे हैं हम? क्योंकि आप बहुत ही स्पिरिचुअल हैं और जो ज़िंदगी को देखने का नज़रिया है ना आपका, जो व्यक्तित्व है, जो लाइक दृष्टिकोण है आपका, वो बहुत स्पिरिचुअल है, बहुत अलग तरीके का है।
बहुत ही बड़ी बात हो जाए, बहुत ही बड़ी, तो आप कभी अपना आपा खो बैठे, वरना बड़ी सी बड़ी उलझनों में भी अब आप शांत रहते हैं। ऐसा लगता है यार ये तो रोज़ रोज़ का काम है, कब तक हम परेशान होंगे, कब तक हम अशांत होंगे। पहली बार हुआ हो, दूसरी बार हुआ हो, तो इंसान सोचे भी यार क्यों हो गया, क्योंकि हमें तो आदत नहीं थी। लोग कहते हैं ना कि अब तो आदत सी हो गई है, जो चीज़ें बार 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 रिपीट होती ना, तो फिर वो हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन जाती हैं, हमें आदत हो जाती है उनकी। ऐसे ही जो आपकी ज़िंदगी में जो भागम भाग है ना, आपको आदत हो गई है उसकी। आपने एहसास किया है जैसे कि कोई दैवी शक्ति है जो आपका हाथ पकड़कर आपको चलाती है। आप किसी एक रिश्ते में स्थायी नहीं रह सकते, किसी एक जगह पर स्थायी नहीं रह सकते, किसी एक घर में स्थायी नहीं रह सकते, किसी एक जॉब में आप स्थायी नहीं रह सकते। आपका ट्रांसफ़र होता ही रहता है, चाहे करियर हो चाहे इंसान हो। कैसे जैसे कि जो चीज़ आपको बहुत प्यारी हो गई और जिसके प्रति आपने ये सोच लिया ना कि अब मुझे पूरा जीवन इसके साथ बिताना है, आपने सोच लिया, चाहे वो कोई पशु हो, पक्षी हो, जीव जंतु हो, कोई मनुष्य हो, कोई जगह हो। जैसे होता है ना कि वाह ये जगह मुझे बहुत अच्छी लगी, अब मुझे यही रहना है, बस मुझे कहीं नहीं जाना, अब बस मुझे यही वाली जॉब करनी है, मुझे इस इंसान से बहुत प्यार है। और ईश्वर उसी चीज़ को आपसे छीनते हैं। बहुत समय तक कोई व्यक्ति, कोई इंसान, कोई वस्तु आपके पास रह नहीं सकती, क्योंकि जैसे कि परिवर्तन संसार का नियम है ना, ईश्वर आपको उसका एहसास कराते रहते हैं। हाँ, उसका एहसास कराते रहते हैं। और अब तो आप भी पहले शुरू शुरू में दो चार बार आपको लगा यार क्या चल रहा है ये मेरे साथ। जैसे कि अगर किसी से प्यार करते हैं आप, किसी से प्यार हो जाता है आपको, तो या तो वो कोई ना कोई इशू क्रिएट करके आपसे दूर हो जाता है, या तो फिर आपके मन में पता नहीं अजीब अजीब सी बातें आने लगती हैं कि आप खुद ही फिर उस रिश्ते में रहना पसंद नहीं करते। आपका मन ही उस इंसान को लेके ख़राब हो जाएगा कि आपको लगेगा हटाओ छोड़ो, मुझे नहीं चाहिए कनेक्शन। हो सकता है कि कोई चीज़ आपको बहुत प्यारी हो, कोई चीज़ आपको बहुत प्यारी हो, आप उसके लिए तड़प रहे हो और या तो वो आपको मिलेगी नहीं, अगर आपने पा लिया तो आप खुद ही उसे छोड़ देंगे, मन ख़राब हो जाएगा आपका अचानक से। तो कोई भी चीज़ कभी भी आपकी लाइफ में स्टेबल नहीं रही, कोई इंसान नहीं, कोई वस्तु नहीं।
पहले बुरा लगता था कि यार क्या चल रहा है, लेकिन अब आदत सी हो गई है। लाइफ चेंज होती रहती है आपकी। और ऐसा नहीं है, ये जो प्रकृति है ना, ये एक लाइब्रेरी है और इस लाइब्रेरी में अगर कोई पढ़ ना पाए तो ये समझ लो कि वो ज़िंदगी को ढंग से जी नहीं पाएगा, ज़िंदगी को संतुलित कर नहीं पाएगा। अगर इस लाइब्रेरी से कोई चूक गया, प्रकृति, ये पेड़ पौधे हर पल आपको कुछ ना कुछ सिखा रहे हैं। एक छोटे से छोटा पौधा भी आपको एक शिक्षा देता है, एक बड़े से बड़ा वृक्ष भी आपको एक शिक्षा देता है और आप सीखते हैं। सबसे अच्छी बात है कि आप सीखते हैं। हम्म? बहुत सेंसिटिव, बहुत जैसे कि दिल के बहुत कोमल व्यक्ति हैं, बहुत कोमल हृदय के व्यक्ति हैं और बहुत ओपन हार्टेड हैं, जैसे कि सब जो भी अंदर में है, अंतरात्मा में है, वो आपके लफ्ज़ों पे होगा। बहुत ज़्यादा चुप रहना, घुटना, बात दिल में रखना, दबा के रखना, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करना, ये नहीं करते आप। नहीं, जो भी है, जो भी बात है, बस उसे क्लियर कर देना। अब सामने वाले को बुरा लगता है, भला लगता है, वो अपने किस नज़रिए से आपकी बात को लेता है, वो उसकी हेडेक है। आपको बस कहना है और एक बार अपनी बात को समझाना है कि ये बात इस लहजे में कही जा रही है, हो सके तो उसे सही तरीके से लेना। जैसे कि इस प्रकृति ने आपको ना, सेंसिटिव तो हैं आप, लेकिन जैसे बहुत प्रैक्टिकल भी बना दिया आपको सिचुएशंस ने बहुत ज़्यादा। हम बहुत गूढ़ बातें कर रहे हैं, बहुत गहरी बातें कर रहे हैं आपके बारे में, क्योंकि ये आपका जीवन है और आपके पास इतना ज्ञान, इतना ज्ञान, इतनी नॉलेज आपने इकट्ठा कर ली। कहते हैं ना कि चाहे हमें ठोकरें लगी, जितना हम आ, किसी किताब से कुछ सीखते पढ़ते नहीं है ना, उतना हमारी ज़िंदगी हमें बहुत कुछ सिखा देती है, पढ़ा देती है। जैसे लोग कहते हैं ना कि हम पढ़े तो नहीं हैं पर हम कढ़े बहुत ज़्यादा हैं। हो सकता है कि ज़माने भर की डिग्रियां ना हों आपके पास, लेकिन मुस्कुराती आंखों के पीछे के दर्द को पढ़ लेते हैं आप, और यही एक योग्यता होती है। कहते हैं कि लाख ज़माने भर की डिग्रियां हों आपके पास, अगर छलकती आंखों को नहीं पढ़ पाए तो अनपढ़ हो तुम। और आप तो इस मामले में बहुत पढ़े लिखे हैं, क्योंकि आपकी इंट्यूशन बहुत ही स्ट्रांग है। हमने बताया ना कि यहाँ पे कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस बहुत स्ट्रांग था। जैसे कि आप दूसरों की भावनाओं को महसूस कर लेते, दूसरों की एनर्जी को महसूस कर लेते हैं।
आसपास कोई एनर्जी है, अच्छी है, बुरी है, ये भी आपको पता चल जाता है। क्या बताएं हम आपको, आप बहुत अकड़ में, बहुत ईगो में रहने वाले इंसान नहीं हैं। जैसे कि ज़िंदगी के सत्य को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि यार किस बात की अकड़, सब एक दिन यही धरा रह जाना, सब एक दिन यही पड़ा रह जाना है, किस बात का एटीट्यूड, किस बात की अकड़। नहीं, इतना कुछ होने के बाद भी इतनी सरलता है आपके अंदर। जब भी आप कोई गलती कर देते हैं, लाइक जैसे कभी गुस्सा सबको आता है, देखो आप जैसे कभी भी गुस्से में कुछ बोल देते हैं ना तो आपको बाद में बहुत गिल्ट होता है। आप ऐसे व्यक्ति नहीं कि कभी आपको अपनी गलती का एहसास ना हो, आपको बहुत जल्दी अपनी गलती का एहसास भी हो जाता है। लेकिन ईश्वर से कुछ इस कदर जुड़े हैं आप, universe से, डिवाइन से कुछ इस कदर जुड़े हैं आप, जैसे कि बहुत आंखें बंद करके आप ट्रस्ट करते हैं, बहुत ज़्यादा। एक सॉन्ग याद आ रहा है, वैसे तो ये मूवी का सॉन्ग है लेकिन इसे बहुत स्पिरिचुअल तरीके से सुनिए आप, ये आपकी कहानी है, ठीक है। आंखें बंद करिए। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है, ज़िंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है, एक प्यार का नगमा है। तू धार है नदिया की, मैं तेरा किनारा हूँ, तू मेरा सहारा है, मैं तेरा सहारा हूँ। आँखों में समंदर है, आशाओं का पानी है, ज़िंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है, एक प्यार का नगमा है।
हुँ? ये जो बात है ना आपके और ईश्वर के बीच है, ये किसी व्यक्ति के लिए नहीं है, किसी व्यक्ति विशेष के लिए नहीं है। ये एक ऐसी बात है कि एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। अब जैसे कि ईश्वर जो भी कर रहा है बस आपने एक्सेप्ट करना सीख लिया है, ठीक है। तुम उड़ाते रहो मैं उड़ता रहूँगा, तुम भगाते रहो मैं भागता रहूँगा, ठीक है, तुम नचाते रहो मैं नाचता रहूँगा। अगर तुम खुश हो तो फिर मैं भी खुश हूँ। जैसे कि आपने ना इस बात को बहुत गहराई से स्वीकार कर लिया है। हाँ जी, आपने बहुत गहराई से, ऐसा व्यक्तित्व इतना जैसे कि रहस्यमयी व्यक्तित्व है आपका। अंदर से जितने गहरे हैं आप ना, जितनी गहराई में आप उतरे हुए हैं, बाहर से आप उतने ही सहज, उतने ही सरल व्यक्ति दिखते हैं, उतने ही सरल दिखते हैं। हाँ, कभी-कभी वैसे तो आपको मस्ती मजाक करना बहुत पसंद है, लेकिन कुछ लोगों के सामने आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट कुछ यूँ बरकरार रखते हैं कि लोग आपसे बात करने से भी डरते हैं कि यार कहीं कुछ बोल ना दे, कहीं डांट ना दे। हम्म, तो समाज में एक अच्छा औहदा भी है आपका। हाँ जी। अच्छा, जैसे कि आ, वो बचपन की यादें, वो बारिश का पानी, कुछ ऐसी ज़िंदगी भी जीना पसंद करते हैं आप, जैसे कि कुछ बचपन की चीज़ें ना, आपको आपका बचपन कभी-कभी बहुत याद आता है। बचपन की बातें, बचपन के दोस्त, बचपन की चीज़ें आपको बहुत याद आती हैं, क्योंकि आपने ना अपने बचपन को शायद जिया है अच्छी तरीके से। जैसे कि कुछ लोग होते हैं ना कि कुछ यादें संजो के रखना चाहते हैं, आप ऐसे ही हैं। और बचपन से ही आपने ऐसा महसूस किया है कि जैसे मेरे आसपास ना कोई रहता है जो मुझे हर बुरी चीज़ से बचा लेता है और जो चीज़ मेरे लिए बुरी है उसे मुझसे छीन भी लेता है। जैसे कि आ, क्या बताएं, आप अपने आसपास एक अदृश्य शक्ति हमेशा महसूस करते हैं। आज की आपको बात बताते हैं, प्लीज़ ध्यान से सुनना। आज हमने दोपहर में रीडिंग नहीं की ना, पता है क्यों? पता नहीं, सुबह से ही ना बहुत हैवी फीलिंग थी। एक्चुअली क्या हुआ, आज फिर यहाँ पे मॉर्निंग में हम जब टेरेस पे गए एक्सरसाइज के लिए, मेडिटेशन के लिए, तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ था। तो एक ट्रैक्टर मतलब पलट गया था और एक कार को उसने बिल्कुल उड़ा दिया। तो वो देख के ना बहुत जैसे कि हैवी एनर्जी आ गई, बहुत ये दिमाग ख़राब ख़राब सा रहा। और फिर हमने अपना ध्यान बटाने की बहुत कोशिश की, पर वो चीज़ें निकल नहीं रही थी सामने से, क्योंकि हमारे फ्लैट से सब साफ साफ दिखता है हाईवे का। तो वहाँ से आए, पूजा करी, ध्यान किया, पर ध्यान में कुछ खास अच्छा फील नहीं हुआ। फिर हमने सोचा दोपहर में रीडिंग करेंगे, पर कर ही नहीं पा रहे थे, जैसे कि मन इतना बेचैन था, इतना अशांत था। फिर हमने ऐसे फ़ोन रख दिया, ना हमें नींद आ रही थी, ना हम जग रहे थे, जैसे कि बस चुपचाप पड़े थे। बहुत हैवी एनर्जी थी, किसी से बात नहीं की दिन भर, घर वाले परेशान सब लोग कि हम कॉल कर रहे हैं, हम रिसीव क्यों नहीं कर रहे, मैसेज भी नहीं देख रहे। ऐसे फ़ोन रखा हुआ था, बस चुपचाप पड़े हुए थे। फिर क्या हुआ कि हम ऐसे लेटे थे, इसी जिस रूम में रीडिंग करते हैं, इसमें पूरा मंदिर है हमारा। पता क्या हुआ, इसमें एक छोटा सा दीवान बेड पड़ा हुआ है जिसमें हम कभी योग निद्रा करते हैं, लाइक शवासन करते हैं, मेडिटेशन की सारी क्रियाएं इस रूम में करते हैं हम। तो पता क्या हुआ कि जैसे कि हम ऐसे करवट लेटे हुए थे, लेफ़्ट साइड को, हाँ लेफ़्ट साइड को, और कोई आता है, हम बिल्कुल, हमें बिल्कुल फील हुआ कि कोई आया और वो हमारे बेड पे चढ़ा, ठीक है। गेट बंद था अंदर से, हमें लगा कि यार शिवी ने कैसे खोल लिया, हमने तो अंदर से लॉक किया था, ये कैसे आ गई घर के अंदर, रूम के अंदर। तो वो मतलब ऊपर चढ़ा और वो जैसे कि कोई लेटा होता है तो कोई उसके ऊपर से नहीं आता है, जैसे कि आपने देखा होगा, जैसे कभी कोई किसी को डराने के लिए कू बोल देता है, या फिर जैसे कि कुछ कपल्स होते हैं जो चुपचाप आते हैं और ऐसे, आप समझो थोड़ा सा कैसे, जैसे कि कोई, हम ऐसे करवट लेटे थे, कोई आया और हमें बिल्कुल महसूस हुआ कि वो बिल्कुल हमारे कान के पास जैसे आया। हमें लगा ये शिवी हमसे कुछ बताने आई है क्या, क्या मतलब कान पे क्या बोलने वाली है ये। और बिल्कुल जैसे कि क्या बताएं आपको, जब वो बेड पे चढ़ा, उसने हाथ रख के हमारा जो हमारा गद्दा है वो भी बिल्कुल बराबर हिला उसी तरीके से, सब कुछ फील किया हमने, क्योंकि हम सो नहीं रहे थे। और ये बात है शाम को छः बजे की, छः बजे भी हम पड़े थे, हमारा कोई इरादा नहीं था रीडिंग करने का, बहुत हैवी फील कर रहे थे। फिर पता उसने हमारे कान में कुछ फुसफुसाया, कुछ जैसे कुछ बोलते हैं ना, कुछ चुपचाप कुछ बोलते हैं, वो भाषा कौन सी थी हमें नहीं पता। उसने मतलब हमारे कान में कुछ बोला, ठीक है। और तो हम ऐसे, हमने मन में सोचा कि शिवी क्या समझती है अपने आप को कि चुपचाप दबे पैर आएगी और हमें पता नहीं चलेगा, मतलब हम ये सोच रहे थे। और हमने जैसे हम झटके से पलटे तो हमने देखा कोई नहीं था, और फिर हमने देखा कि गेट तो हमने अंदर से लॉक किया था। फिर हम उठ के बैठ गए। फिर हमने शिवी से कहा तुम अंदर आई थी, तो बोली मैं क्यों आऊँगी, तुमने तो अंदर से लॉक करके रखा था, मैं क्यों आऊँगी।
फिर काफ़ी देर तक सोचते रहे, वो वो गूंज ना कानों में हमारे बसी रही, क्या था, कौन था, कुछ पॉजिटिव था, नेगेटिव था। लेकिन फिर उसके बाद से ना हम जो हैवी फीलिंग थी ना हमारी, हैवी एनर्जी थी, सैड फील कर रहे थे, अंदर से बहुत रोना आ रहा था कि यार क्या यही ज़िंदगी होती है। वो जो, क्योंकि आज सैटरडे है, कितने लोग हरिद्वार आए होंगे गंगा स्नान करने, पता नहीं उस ट्रक वाले ने ओवरलोड कर रखा था, भूसा लाद रखा था ट्रैक्टर वाले ने, उसने कार को धक टक्कर मारी बहुत ज़ोर से, वो लोग बेचारे उनकी गाड़ी के इधर उधर पुर्जे खुल गए पूरे। तो हमें लगा बताओ यही ज़िंदगी है, पता नहीं कौन जिया कौन मरा। पर वो शाम के बाद जो ये हुआ उसके बाद से हम थोड़ा लाइट फील कर रहे हैं, मतलब फिर जो हमारा रीडिंग करने का कोई इरादा नहीं था, फिर धीरे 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 रिकवरी हुई हमारी और हम रीडिंग कर पा रहे हैं। तो हम ये मानते हैं कि शायद भगवती थी। देखो हमें मतलब हम उनका नाम लेते हैं ना तो हमें भावुक हो जाते हैं, हमें लगता है कि शायद वही थी। कुछ लोग दोपहर में हमारी रीडिंग का वेट कर रहे होंगे कि हम दो चार दिन से लगातार दोपहर में भी और शाम को भी रीडिंग अपलोड करते हैं, तो शायद या फिर हम बैड फील कर रहे थे तो शायद वो कुछ बोल कर गई कान में, फिर कोई और अदृश्य शक्ति जो कि पॉजिटिव ही रही होगी, क्योंकि उसके बाद से हम बिल्कुल अच्छा महसूस करने लगे। नहा के आए, उसके बाद कॉफ़ी वॉफ़ी पी, फिर रीडिंग पे बैठ गए हम, तो अच्छा फील हुआ हमें, मतलब कि हाँ ठीक है। ये क्यों बताया हमने? क्योंकि कोई ऐसी ही अदृश्य शक्ति आपके साथ चल रही है। हाँ जी, और ये आज से नहीं चल रही है, अभी आप जिस भी उम्र में हैं, हम आपको बताएं, ये जब आप दस ग्यारह साल के रहे होंगे ना तब से चल रही है आपके साथ। हमें नहीं पता कौन सी शक्ति है ये, तभी हमने कहा कि आप जिन्हें भी, जिन भी देवी देवता को मानते हैं ना, आप उनका नाम लिखिए नीचे, ठीक है। जय श्री राम, जय माता दी, जो भी जैसा भी, ओम साई राम, जो भी जो भी मानते हैं आप, जिनको भी, वो लिखिए आप, ठीक है नीचे। तो वो पता है वो शक्ति हमेशा आपके साथ रही है, तो वो आपको ना जैसे कि किसी भी चीज़ से लिप्त नहीं होने देती, किसी रिश्ते से नहीं, किसी इंसान से नहीं, किसी वस्तु से नहीं, किसी घर से नहीं, किसी पशु से नहीं, कि लाइक आपको मोहग्रस्त नहीं करना चाहती वो ऊर्जा, आपको ज़िंदगी का सही मतलब बताना चाहती है वो एनर्जी, वो शक्ति कि हम ज़िंदगी में ये सब, इन सब चीज़ों से जुड़ने नहीं आए हैं, हम सिर्फ यहाँ से एक शिक्षा लेते हैं और फिर अपने से डाउन लोगों को पढ़ाना शुरू कर देते हैं। फिर आगे जो निरंतर हमारे कई जन्म होते हैं तो उसमें हम एक तरीके की हमें डिग्री मिल जाती है, एक तरीके की हमें हमें सर्टिफिकेट मिल जाता है कि हाँ हमने सब कुछ क्लियर कर लिया है <clears throat> और अब हम कुछ भी कर सकते हैं। अब हम जो भी लो लेवल के एनर्जीज़ हैं या फिर जो ऐसे लोग फंसे हुए हैं दुनिया में, दुनियादारी में, जिन्हें बहुत ज़्यादा मतलब अनुभव नहीं है ज़िंदगी का, तो उन्हें हम पढ़ा सकते हैं, उन्हें हम उन्हें हम सही शिक्षा दे सकते हैं, ऐसे करके।
तो कुछ ऐसा ही आपका मिशन है इस धरती पे, ठीक है, कुछ ऐसा ही आपका पर्पस है। ये चीज़, ये है आपका व्यक्तित्व, ये है आपका अस्तित्व। अब बताते हैं करेंटली क्या चल रहा है कुछ लोगों का। करेंटली आप अपने इस काम को लेके बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हैं। कुछ लोग जो भी है, आप ओवर, ओवरलोड ले रहे हैं खुद के ऊपर, बहुत स्ट्रेस ले रहे हैं, तो इसकी वजह से थोड़ा सा लाइफ आपकी इम्बैलेंस हो रही है। आप ज़्यादा सोच रहे हैं, एक्स्ट्रा सोच रहे हैं, या तो आप ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेके चल रहे हैं, ठीक है। देखो, एक साथ ना सौ काम करने की बात मत करो, एक बार में एक ही काम करो। सौ काम करो पर एक बार में एक ही काम करो। ये नहीं कि मैं ये भी कर लूँगा, मैं ये भी कर लूँगा, मैं ये भी कर लूँगा, ये भी कर लूँगा, ऐसे तो आप कहीं के नहीं बचोगे। तो उसके लिए universe आपसे कहना चाहते हैं कि काम को लेके परेशान मत हो, करियर को लेके परेशान मत हो, जल्द ही आपको इस समस्या से निकाला जाएगा, आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। आप जिस स्तर की चेतना है उसी लेवल का आपको वर्क मिलेगा। अब देखो, बिजनेस करते हैं तो कोई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, कहीं से कोई डील हो सकती है, जॉब करते हैं तो शायद कुछ और प्रमोशन हो सकता है। तो कुछ मतलब कि एंजल्स की तरफ से आपको अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है, ठीक है। तो बस अभी ये ज़्यादा स्ट्रेस मत लो कि मैं, मुझे पैसों की सख्त ज़रूरत है तो मुझे ज़्यादा काम करना पड़ेगा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आप थोड़ा सा रिलैक्स रहो, जैसे कि जो आपका व्यक्तित्व है रिलैक्स रहने का, ठीक है। आपने हमेशा सब कुछ उनके ऊपर छोड़ा है, तो अभी भी आप रिलैक्स हो जाओ, उन पे छोड़ दो, वो अपने आप सब ठीक कर देंगे। दूसरा, कुछ लोग यहाँ पर हैं जिनको कई, जैसे कि रिश्तों को लेकर हम बता रहे हैं, तो रिश्ते को लेकर आप बहुत परेशान हैं, या तो आप अपने पास्ट को लेकर थोड़ा परेशान है क्योंकि पास्ट में बहुत सारी चीज़ें आपसे छिन गई हैं और करंटली आपकी लाइफ में कोई न्यू पर्सन आ रहा है, ठीक है। तो आप थोड़ा सा कंफ्यूज्ड हैं कि इसे एक्सेप्ट करूं कि ना करूं, ट्रस्टवर्दी है कि नहीं है, प्यार करता है कि नहीं है, क्या करूं क्या ना करूं, कहीं पहले की तरह दिल ना टूट जाए। तो हम ये कहेंगे कि universe कहना चाहते हैं कि इन्हें एक्सेप्ट कर सकते हो आप, ठीक है, ये आपके लिए ठीक रहेंगे। और अगर आप अपने एक्स को लेके काफ़ी परेशान हैं तो अभी उनसे रिलेटेड कोई बात universe नहीं करना चाहते, क्योंकि हमने आपको पहले बताया है कि देखो आप ना, आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग है, कोई भी व्यक्ति आपकी ज़िंदगी में टिकता क्यों नहीं है, क्योंकि टिकते वही लोग लंबा है जिनके सामने आप अपनी ज़ुबान ना खोलो। चुप रहोगे तो रिश्ते चलते रहेंगे, और अगर आपने आवाज़ उठा दी तो वहीं पे रिश्ते ख़त्म। एक दिन आपने जवाब दे दिया, एक दिन आपने आईना दिखा दिया तो रिश्ते ख़त्म।
तो यहाँ पर पता है क्या, यहाँ पर बेवकूफ़ी वाले रिश्ते चल रहे हैं। अगर आप बेवकूफ़ बने रहो, भोंदू बने रहो तो जय हो जय हो, और ना बनो तो फिर आप बहुत बुरे, फिर आपने ये क्यों कहा, फिर आपने जिस दिन आपने अपने लिए आवाज़ उठाई तो आपका क्या है ना, आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग है, आपको कोई उल्लू बना नहीं पाता। और जब उल्लू नहीं बना पाते तो फिर वो आपकी ज़िंदगी में टिकते नहीं, वो निकल लेते हैं कि भाई तुम तो बहुत ये, तुम तो बहुत वो, तुम में दिल नहीं है, तुम में धड़कन नहीं है, तुम बहुत रूड हो, तुम्हें ये नहीं हो सकता, वो नहीं हो सकता, तुम्हें प्यार की कद्र नहीं है, आपको ब्लेम करके लोग चले जाते हैं। कभी-कभी आपको लगता है क्या सच में? नहीं, बिल्कुल नहीं। ये वो लोग हैं जो आपके लेवल के नहीं हैं। जिस दिन आप, अब आप ये सोच रहे होंगे तो ऐसे तो मेरी ज़िंदगी फिर यूं ही रह जाएगी, क्या मेरी ज़िंदगी में कभी कोई प्यार करने वाला नहीं आएगा, क्या वो दैवी शक्ति मुझे अकेले ही रखना चाहती है? एक बात लिख कर रख लो, अगर शादीशुदा हो इन फ्यूचर आपकी मैरिड लाइफ बहुत अच्छी चलने वाली नहीं है। क्यों? क्योंकि आप ना किसी और कार्य के लिए भेजे गए हो, तो आप एकांत का, लाइक अकेले रहने का रास्ता चूज़ करोगे। लाइक जैसे सन्यासी होते हैं ना कि अपना चले जाते हैं सब छोड़ छाड़ के, जाओ देख लो कर लो अपने आप। तो एक जो दैवी शक्ति, जो अज्ञात शक्ति है ना, तो वो आपको उस पथ पर ले जाएगी। उसका मतलब ये नहीं कि आप भगवा धारण कर लो, फिर आप जिस भी रिलीजन से हो आप उस लेवल के कपड़े पहन लो, परिवार को छोड़ दो, लेकिन आप अकेले रहना पसंद करोगे। हो सकता है कि डाइवोर्स हो जाए आपका, ठीक है, बुरा मत मानना, पर यहाँ पर हम आपकी चेतना का स्तर देखते हुए आपको ये बता रहे हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो मतलब जिनकी ज़िंदगी में इंसान आएगा तो सही, मतलब आपकी ज़िंदगी में आपको प्यार नसीब तो होगा, लेकिन वही होगा जो आपके लेवल का होगा, जो आपके स्तर का होगा। और आप भी जल्दबाजी में अकेला हूँ अकेला हूँ, किसी के साथ भी रिश्ते बना लेते हैं, किसी के साथ भी रिश्ते जोड़ लेते हैं, है ना। तो ऐसे लोगों को universe आपकी ज़िंदगी में टिकने नहीं देंगे, लिख के रख लो, नहीं टिकने देंगे। क्योंकि उनको लगता है लो मैंने अपने बेटे को इतना पाल पोस के मतलब अब तक सब बुरी चीज़ों से छुड़ाया बचाया, उसकी ज़िंदगी में उसको ठोक पीट कर इतना मजबूत किया, अब ये पता नहीं कैसे कैसे लोग आ जा रहे हैं और वो रास्ता भटक रहा है। तो universe ऐसे अपने बच्चे को रास्ता भटकने नहीं देंगे, ठीक है, ऐसे तो नहीं देंगे। इसी वजह से हम आपको बोल रहे हैं कि दो लोगों का मतलब दो तरह की कंडीशन है यहाँ पे। आपकी ज़िंदगी में वही टिकेगा जो आपके आत्मा के स्तर का होगा, जो आपके जैसा होगा, हूबहू आपका ट्विन टिक सकता है आपकी ज़िंदगी में, ठीक है। और बाकी बाकी तो आप में से फिफ्टी परसेंट संन्यासी धारण करेंगे पक्का, अकेले रहना पसंद करेंगे।
कि अगर आप परिवार में रहेंगे भी ना, जैसे कि शादी हो चुकी है, बच्चे हो चुके हैं, तो आप बिल्कुल ऐसे रहेंगे जैसे कि ज़िम्मेदारी तो निभाएंगे, लेकिन जैसे होता है ना दुनिया को बहुत दिखाना, शो ऑफ करना, हमारे रिश्ते में ये वो, ये नौटंकीबाजी आप नहीं करेंगे, क्योंकि आप वो करेंगे जो आप करने आए हैं और वो universe आपसे करवा के दम लेंगे। समझ रहे हो आप? हाँ, आपकी लाइफ पूरी स्क्रिप्टेड है, पहले से लिखी जा चुकी है। कैसे लिखी जा चुकी है कि अब इसको इससे मिलाना है तो ये व्यक्ति इसको ये ये सिखा सकता है, अब इसको इससे मिलाना है, अब इसको इससे दूर करना है। ये सारी चीज़ें आपकी ज़िंदगी में स्पेशली तय हैं। तो डियर, ये है आपके जीवन की सच्चाई। अब इसमें आप अपनी उछल कूद जितना मचाना हो मचा लो। देखो, एक बात हम और समझा देते हैं आपको, मस्त रहा करो, ज़्यादा टेंशन मत लिया करो। आप बहुत मेच्योर हो, बहुत हाई लेवल की सोल हो आप, ठीक है। और हमें पता है कि आपके अंदर साहस की कोई कमी नहीं है, लेकिन overload, over stress, over burden खुद के ऊपर मत लिया करो। बाकी सब अच्छा अच्छा होगा, ईश्वर हमेशा आपके साथ है। तो ये रीडिंग आपसे कितनी रेजोनेट हुई हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अभी तो बहुत कुछ बताना है आपके बारे में और हम बताएंगे तो दो चार घंटे एक ही पाइल को हम दे दे देंगे, तो हम वो चाहते नहीं हैं। फिर कभी नेक्स्ट रीडिंग में हम आपको बताएंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए आज इतना ही। और I hope कि आप समझ गए होंगे। JAI SHRI KRISHNA। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में ना सोचें, क्योंकि लोगों का काम तो कहना ही होता है और पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आप भला कब तक लोगों की परवाह करेंगे बताइए? आप अपनी परवाह करिए, अपने खुशियों की परवाह करिए। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। JAI SHRI KRISHNA। Option number two, कैसे हैं आप? I hope कि आप खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, पॉजिटिव होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। चलिए अब आप लिखिए कि हाँ, मैं बहुत खुश हूँ, स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ, पॉजिटिव हूँ और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रही हूँ, आगे बढ़ रहा हूँ। क्योंकि हम जैसा लिखते हैं, जैसा बोलते हैं, जैसा सोचते हैं, हम अपने जीवन में उसी तरह की ऊर्जा को मैनिफेस्ट करते हैं। तो क्यों ना पॉजिटिव लिखा जाए। हाँ, हम्म, आज किसी और की बात नहीं होगी, आज सिर्फ आपकी बात होगी, आपके व्यक्तित्व की बात होगी, आपके अस्तित्व की बात होगी। आज आपके जीवन की सच्चाई हम आपके सामने रखने वाले हैं। हाँ, आज सिर्फ आपकी बात होगी, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले स्ट्रॉन्ग साइन की बात करते हैं। एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष, सिंह, धनुराशि, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी है, वृषभ, कन्या, मकर राशि और जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी कम है, ठीक है। हम्म वैसे आ, शुरू से अगर बात करें तो पहले आप ना बहुत इनोसेंट, बहुत भोले, बहुत मासूम इंसान हुआ करते थे। थे क्यों लगा रहे हैं? क्योंकि अब आजकल आप नहीं हैं। जब तक आप मासूम थे तब तक लोगों ने आपका बहुत फ़ायदा उठाया है। हमें लगता है कि एक समय पर आपका जीवन पहले कुछ ऐसा रहा है कि बहुत सारी आपकी ज़िंदगी में मर्यादाएँ रही हैं, बहुत सारी कंडीशन रही है कि तुम ऐसा नहीं कर सकते, तुम वैसा नहीं कर सकते, तुम ये हो, तुम वो हो, तुम ऐसे हो, तुम वैसे हो। हम्म हमें लगता है कि कई सालों तक ना आपकी ज़िंदगी को लोगों ने एक अंधेरी से काल कोठरी में दबा के रखा है आपको, जैसे कि आपकी ज़िंदगी ऐसी कर दी थी आपके अपनों ने, गैरों ने। हर एक रिश्ता जिसको आपने ईमानदारी से निभाया, हर एक रिश्ता जिसमें आपने बहुत प्यार दिखाया, बहुत समर्पण दिखाया, उस हर एक रिश्ते ने सही समय आने पर आपको बाहर का रास्ता दिखाया। उस हर एक रिश्ते ने आपको तोड़ा, आपको अकेला छोड़ा और ये सोचने पर मजबूर किया कि कोई किसी का नहीं होता। हमें लगता है कि बहुत कम उम्र से ही आपको ज़िंदगी एक अनुभव देते चली आ रही है। हर दिन एक नया अनुभव आपको मिलता है, हर दिन एक नया अनुभव आपको मिलता है। शुरू से ही हम यहाँ पे यूँ कह सकते हैं कि आपका बचपन भी शायद बहुत अच्छा नहीं रहा है। यहाँ पर 80% लोगों का बचपन भी बहुत अच्छा नहीं रहा है। अगर बहुत पैसे रहे तो कभी प्यार नहीं मिला आपको, और अगर प्यार मिला भी है तो पैसों का अभाव आपने हमेशा महसूस किया है। कभी-कभी अपनेपन की कमी आपने महसूस की है, कभी-कभी अपनों का प्यार नहीं मिला। सबके होने के बाद भी आपने खुद को बहुत अकेला महसूस किया। हाँ, इस तरह का जीवन आपने जिया। ऐसा लगता था कि इन सबके होने का भी क्या फ़ायदा है, जब कहने को कोई अपना है ही नहीं, किसी से मैं अपने दिल की बात नहीं कह सकती, किसी से अपने दिल की बात नहीं कह सकता। हाँ, दुनिया भर की बातें, दुनिया भर की रीति रिवाज थोपने वाले सब थे, लेकिन समझने वाला आपको कोई नहीं था। और हमें ऐसा लगता है कि कुछ लोगों को कम समय में ही काफ़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी संभालनी पड़ी, लाइक जिम्मेदारी बहुत ज़्यादा आ गई।
आप बहुत इमोशनल व्यक्ति, बहुत जैसे कि जज्बातों से भरे हुए, एहसासों से भरे हुए, आप अपनी ज़िंदगी को जिस तरह से जीना चाहते थे वो ज़िंदगी आपको कभी मिली ही नहीं, कभी नहीं मिली आपको वो ज़िंदगी। फिर धीरे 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 आपका नज़रिया ही बदल गया ज़िंदगी के प्रति से। और आज लोग पता है क्या कहते हैं? आज लोग कहते हैं कि बहुत घमंडी है ये, बहुत एटीट्यूड हो गया इसके अंदर, बहुत अहंकार आ गया इसके अंदर। आज लोग आपको ब्लेम करते हैं क्योंकि आज आप उन स्वार्थी रिश्तों से बात नहीं करते, आज आप उन स्वार्थी रिश्तों के पीछे नहीं भागते। तो अब उन स्वार्थी रिश्तों को बहुत तकलीफ़ होने लगी है, बहुत तकलीफ़ होने लगती है। हमें लगता है कि काफ़ी समय की जेल काटने के बाद, जेल ही होगी अगर आप समाज की किसी धारणा में बंधे रहे या फिर परिवार का सपोर्ट नहीं मिला, आपके परिवार वालों ने आपको कई सालों तक कैद करके रखा एक तरीके से, आपने जो चाहा आपको करने नहीं दिया, आपकी कभी सुनी नहीं, आपको कभी समझा नहीं। लेकिन जब से आपने अपने खिलाफ, लाइक अपने लिए आपने एक्शन लिया, सबके खिलाफ आपने आवाज़ उठाई है, तब से आपकी ज़िंदगी कुछ और हो गई है। और अब हमें लगता है कि आपकी ज़िंदगी एक नई तरीके से आपने अपने दम पर जीना शुरू किया है। और आज आपने जो पहचान बनाई है ना, कि किसी की मोहताज नहीं है। हमें ऐसा लगता है अभी आप जो भी रीडिंग देख रहे हैं, आप बहुत स्टेबल हैं अपनी ज़िंदगी में और आप खूबसूरत तो बहुत ही ज़्यादा हैं। अब आपकी ज़िंदगी में किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं है, आप जो चाहें जब चाहें प्राप्त कर सकते हैं। हाँ जी, जो चाहें जब चाहें प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि अब धोखेबाज लोगों के कांटेक्ट में नहीं रहते आप। आप पता है ईश्वर ने आपको लेने लायक नहीं देने लायक बना दिया है। हाँ, कभी-कभी जज्बातों में आकर आप आज भी लोगों को पहचान नहीं पाते और फिर एक दिन आप रिश्तों के उस कटघरे में आके खड़े हो जाते हैं कि कहाँ पे कमी की मैंने, कहाँ पे गलती की मैंने। इंसान का जन्मजात स्वभाव है प्यार करना। वो एक रिश्ते से मुक्त होता है तो दूसरे रिश्ते में आ जाता है, एक से दूर होता है तो दूसरे में फंस जाता है। जैसे कि हर एक इंसान ना प्यार का भूखा हुआ है कि मुझे प्यार चाहिए, काश कोई ऐसा मिले जो मुझसे बहुत प्यार करे।
अगर आप ही खुद से प्यार नहीं करते तो कोई क्यों आपसे प्यार करेगा? कोई और आपसे कभी प्यार नहीं कर सकता। आपको खुद से, खुद को प्यार से भरना पड़ेगा, प्यार से सींचना पड़ेगा। हाँ, हमें लगता है कि आजकल आ, आजकल आपने पूरी तरीके से डिवाइन को सरेंडर कर दिया है, समर्पित कर दिया है। अब आप किसी की सुनते नहीं हैं। एक समय पे बहुत दबाया गया था आपको, आपकी भावनाओं को बहुत कुचला गया था, आपको जानवरों की भांति रखा गया था, और आज आज आपसे कोई आंख मिला के भी बात नहीं कर सकता, क्योंकि वक्त ने आपको बहुत कुछ सिखाया है। बहुत कुछ मतलब बहुत कुछ। और हमें यहाँ पर 80% लोग काफ़ी स्टेबल नज़र आ रहे हैं अपनी ज़िंदगी में, काफ़ी स्टेबल। आपके पास किसी भी तरह के, किसी भी नॉलेज की, किसी भी ज्ञान की कोई कमी नहीं है। हमें लगता है इन इन फ्यूचर आप आने वाले समय में और भी ज़्यादा प्रोग्रेस करने वाले हैं और और भी ज़्यादा आप अपनी ज़िंदगी में सफलता प्राप्त करने वाले कि लोग देखते रह जाएंगे कि यार ये वही है क्या, ये वही है क्या। जैसे कि आप एक सुपरस्टार बनने वाले हैं इन फ्यूचर। अगर अभी ट्वेंटी परसेंट लोग होंगे जिनकी ज़िंदगी में थोड़े अप डाउन्स चल रहे होंगे, तो प्लीज़ इस समय को अंत समय, लाइक अपना एंड समझ के रुक मत जाना, ये सोचकर कि मेरी ज़िंदगी में कुछ अच्छा होता नहीं है और अब मैं हार गई हूँ, अब मैं हार गया हूँ। नहीं, आपको पता है बीज फलता है सदा मिट्टी में मिल जाने के बाद, बीज फलता है सदा मिट्टी में मिल जाने के बाद। देख कर काली निशा को ए भंवर मत हो उदास, देख कर काली निशा को ए भंवर मत हो उदास, सूखी बगिया फिर खिलेगी रात ढल जाने के बाद। हम्म? प्रेम की मंजिल के राही कष्ट पाते हैं ज़रूर, प्रेम की मंजिल के राही कष्ट पाते हैं ज़रूर, और बीज फलता है सदा मिट्टी में मिल जाने के बाद। आप जिस राह पर हैं, ठीक है, इसमें कष्ट बहुत है, क्योंकि निस्वार्थ प्रेम, बेशर्त प्रेम लोगों के समझ में नहीं आता। आपने भले ही अ, स्वार्थी रिश्तों के सामने खुद को स्ट्रिक्ट बना दिया है, बहुत स्ट्रांग बना दिया है, लेकिन आज भी आपका दिल तो बच्चा ही है। आज भी आपका दिल बहुत मासूम है।
हाँ, प्रैक्टिकल हो गए हैं आप, बहुत हो गए हैं, लेकिन जिनसे आप प्यार करते हैं, जिनसे भी प्यार करते हैं, उनके लिए आप बिल्कुल एक छोटे मासूम बच्चे की तरह हो जाते हैं। अपने आप को ऐसे समर्पित कर देते हैं जैसे कि वो जो चाहे करे। और हमें ऐसा लगता है कि शायद कुछ लोग अभी किसी ऐसे ही दर्द से गुजर भी रहे हैं। एंडिंग हुई है किसी रिश्ते की, कोई रिश्ता है ऐसा जिसका अंत हुआ है अभी हाल फिलहाल, आप तड़प रहे हैं, रो रहे हैं, आप उससे निकलना तो चाहते हैं क्योंकि आपको कभी-कभी लगता है कि बताओ दुनिया के सामने मैंने अपने आप को इतना स्ट्रांग बना दिया, अपनी छवि इतनी स्ट्रांग बना दी, और फिर से अगर मैं इन्हीं चीज़ों के पीछे भागूं या रोऊं तो जो मैं पहले थी, जो मैं पहले था, शायद मैं फिर से वही बन जाऊंगी, शायद मैं फिर से वही बन जाऊंगा। लोग कहेंगे बताओ इस चीज़ की वजह से इसने खुद को मार दिया। कभी-कभी आपके मन में सुसाइड जैसे ख्याल आते हैं क्योंकि जिससे आपने प्यार किया था, जिसने शायद आपको धोखा दिया है, वो व्यक्ति आपके दिल दिमाग से निकलता ही नहीं है। या फिर अभी आप दोनों की किसी बात को लेकर लड़ाई झगड़ा हुआ है, मतभेद चल रहे हैं, पर आप उसके बिना रह ही नहीं पा रहे हैं। वो कहीं से भी आपके लायक नहीं है, कहीं से भी, लेकिन वही है ना कि आपने उसे आत्मा की अनंत गहराइयों से चाहा है और इसी वजह से आप उसे दिमाग से निकाल ही नहीं पा रहे हैं। वो जैसे कि एक पल के लिए भी आप उसे भूल नहीं पा रहे हैं। आपको अंदर ही अंदर बहुत बुरा लग रहा है, रोना आ रहा है कि भगवान क्या कर रहे हो मेरे साथ, कितनी मुश्किलों से मैं इन सब चीज़ों से निकली थी, निकला था, आपने फिर से फंसाया और आज क्यों मेरी मदद नहीं कर रहे हो, क्यों मैं इन चीज़ों से नहीं निकल पा रही हूँ। हम्म? वही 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 क्यों मेरे दिल दिमाग में नाच रहा है। अब आपको लगता है कि जिस अस्तित्व को, जिस व्यक्तित्व को मैंने निखारा है, शायद मैं फिर से पहले की तरह किसी दलदल में गिरने वाला हूँ, गिरने वाली हूँ। मैंने खुद को किस तरह से स्ट्रॉन्ग किया था और आज आपको लगता है कि शायद फिर से मेरी ज़िंदगी में वही दिन आ गया है जिससे मैं बाहर निकली थी। तो डियर, आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, बिल्कुल भी टेंशन ना लें। बहुत ही जल्द आप दोनों के बीच सब कुछ ठीक होगा और कुछ लोगों की ज़िंदगी में कोई न्यू पर्सन आने वाला है, हाँ, जो कि ईश्वर के द्वारा भेजा गया हुआ व्यक्ति होगा, जिसे ईश्वर ने आपके लिए बनाया है, जो आपके लिए बना है, जो आपके लिए इस धरती पर आया है। बहुत जल्द आपकी मुलाकात उससे होने वाली है। हम्म?
अभी आप ना आ, कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ की अब कोई कमी नहीं आपके अंदर। अब अंधेरे से डर नहीं लगता आपको, किसी भी चीज़ से डर नहीं लगता आपको। अब आपने अपने डर पे विजय प्राप्त कर ली है। जिन चीज़ों का सहारा लेकर कभी आपको डराया जाता था, धमकाया जाता था, आज आप चीड़ फाड़ कर सकते हो उन चीज़ों की कि अब वो ज़माने गए, वो दिन चले गए जब मुझे उन चीज़ों से डर लगता था। आज मैं उस डर को डरा चुकी हूँ, डरा चुका हूँ। अब डर मुझे डरा नहीं सकता। अंदर से मतलब बहुत स्ट्रांग बन गए हैं आप, बहुत स्ट्रांग बन गए हैं आप। और universe तो हमेशा ही आपकी मदद करते हैं, हमेशा मदद करते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आप universe की प्रकृति की बहुत रक्षा करते हैं। हमें ऐसा लगता है कि इस पूरी प्रकृति से आप बहुत डीपली कनेक्ट हैं, क्योंकि जिन्हें इंसानों से प्यार नहीं मिलता है ना, वो प्रकृति के बहुत करीब हो जाते हैं। उन्हें पेड़ों के साथ बातचीत करना अच्छा लगता है, उन्हें जानवरों के साथ बैठना बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि इंसानों से करोड़ों गुना बेहतर जानवर होते हैं, जिनके अंदर कोई लोभ लालच नहीं होता, कोई धोखाधड़ी की भावना नहीं होती, कोई दंड फंद नहीं होता। हम्म तो हमें ऐसा लगता है कि अब आप आजकल प्रकृति से बहुत ज़्यादा डीपली कनेक्ट हैं, जीव जंतुओं से आप बहुत प्रेम करने लगे हैं, उनकी रक्षा करने लगे हैं। शायद आप कुछ आ, कुछ अच्छा सा काम भी करते होंगे, या तो आपका एनजीओ होगा या फिर दीन दुखियों की मदद करते हैं आप, तो कहीं ना कहीं universe भी आपके ऊपर बहुत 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 मेहरबान है। तो लाइक आपका जो पास्ट रहा है वो हमें बहुत अच्छा नहीं दिख रहा है, लेकिन आपका प्रेजेंट भी अच्छा है और फ्यूचर आने वाला जो है वो बहुत ही अच्छा है। एक बात बताएं, हमें लगता है कि इन फ्यूचर ना आपसे मिलने के लिए लोगों को अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी। ट्रस्ट मी, यकीन करिए, निराश बिल्कुल मत होना। इन फ्यूचर ऐसी ज़िंदगी होगी आपकी, लोग देखते रह जाएंगे, लोग आंख फाड़ते रह जाएंगे कि यार, और जिसने आपको खोया है ना, जिसने भी आपको खोया है, जिसने भी आपको दर्द दिया है, उसे बहुत बुरी तरह से पछतावा होगा कि उसने क्या खो दिया, हम्म क्या खो दिया। इन फ्यूचर तो बस हम क्या बताएं, सेलिब्रेशन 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 होगा आपकी ज़िंदगी में। हाँ, हमें इतना पता है कि शायद आपको बहुत ज़्यादा दोस्त बनाना पसंद नहीं है, क्यों? क्योंकि पहले हो सकता है कि आपके दोस्त रहे होंगे, लेकिन अब आपको आजकल अकेले रहना पसंद है। मुझे रास आ गया है खुद के साथ वक्त बिताना, ना बहुत ज़्यादा लोगों से बातचीत करना, ना बहुत ज़्यादा रिश्तेदारी में, परिवार के लोगों में, दोस्तों में मशगूल रहना नहीं। अब जैसे लगता है कि आप ना खुद के साथ ज़्यादा जीना पसंद करते हैं, प्रकृति के साथ जीना पसंद करते हैं। अगर आपके दोस्त होंगे भी तो चुनिंदा कुछ अच्छे, कुछ अच्छी क्वालिटी के लोग होंगे आपकी ज़िंदगी में, आगे भी और अभी भी। हाँ, अगर अभी कुछ लोग आपको दिखा रहे हैं लाइक कि वो आपके सच्चे दोस्त हैं, तो इन फ्यूचर वो अपना असली रूप दिखाएंगे। आपको पता है कि खून खून से चिढ़ने लगता है, ये तो दोस्ती की बातें हैं। तो इन फ्यूचर शायद कोई आपका साथ छोड़े, आपको पहले ही पता चल जाएगा कि ये आस्तीन का सांप है, और आप धीरे-धीरे अपने आप ही उनसे किनारा कर लेंगे। हाँ जी। और हमें ऐसा लगता है कि इन फ्यूचर आने वाला जो समय होगा ना आपका, उसमें आपके सिर्फ दो दोस्त रहेंगे आपके पास, जो सच्चे होंगे, अच्छे होंगे। उन दो दोस्तों के साथ आपकी पूरी ज़िंदगी कट जाएगी, ये समझ लीजिए। वो इतने अच्छे होंगे, उनके साथ ही आपका घूमना फिरना होगा, उनके साथ ही आपकी मस्ती मजाक होगा। बाकी तो आप अपना एक, जैसे क्या बताएं कि ज़्यादा बात नहीं करनी है, किससे कितनी बात करनी है, उस तरीके से अपने एक रूल्स रेगुलेशंस बना के रखेंगे। हर किसी से बात नहीं करेंगे, आप करेंगे तो बहुत कम करेंगे। कुछ ऐसी ज़िंदगी होगी आपकी, और आप बहुत सारे लोगों की इंस्पिरेशन बनेंगे, बहुत सारे लोग आपसे प्रेरणा लेंगे, ये समझ लीजिए। और हर तरीके से आप सक्षम होंगे, हर तरीके से। एक बात और बता देते हैं, सच्चा प्यार भी आपकी किस्मत में होगा। हम्म? ईश्वर का आशीर्वाद, ईश्वर की ब्लेसिंग्स हमेशा आपके साथ रहेंगी। जैसे कहते हैं ना कि एक राजाओं महाराजाओं वाली ज़िंदगी, ये ज़िंदगी हम देख रहे हैं आपकी, पक्की बात है ये। इन फ्यूचर आपके ना लाखों करोड़ों फॉलोअर्स होंगे, पक्की बात है। क्यों? क्योंकि आपने जो अपनी ज़िंदगी में सीखा है ना, एक एक पल जो आपने एक शिक्षा ली है, जिन दर्द से, जिस सिचुएशन से आप गुजरे हैं, आने वाले समय में आप उसे ही एक एग्जाम्पल के तौर पे लोगों के सामने पेश करेंगे, और तब आप लोगों के सामने एक मिसाल के रूप में होंगे, एक मिसाल के रूप में होंगे, और लोग आपसे प्रेरित होंगे, लोग आपसे प्रेरणा लेंगे कि यार जब इस जैसा इंसान यहाँ तक पहुँच सकता है तो हम क्यों नहीं।
समझ रहे हैं? तो आने वाले समय में ना एक सितारा हैं आप, एक सुपरस्टार हैं आप आने वाले समय के। अभी भी ईश्वर की आशीर्वाद से, दया से कोई कमी नहीं है और आगे तो जो थोड़ी बहुत है वो भी नहीं रहेगी, क्योंकि परब्रह्म का, universe का, परमपिता परमेश्वर का हमेशा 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 साथ और प्यार, सपोर्ट आपके साथ रहता है। जैसे कि जो दिन आपने जिए हैं पहले, जो घुटन भरे दिन आपने जिए हैं, समाज के बेड़ियाँ हो, परिवार के बंधन हो, सब आपको ताना मारते होंगे, नीचा दिखाते होंगे कि अरे ये ऐसी, ये ऐसा, अरे ये वो, ये बहुत सारी बातें, वो इन फ्यूचर उन सबके ऐसे मुंह बंद होने वाले हैं कि हम आपको क्या बताएं। समझ रहे हैं आप? तो डियर, आपके व्यक्तित्व की तो बात ही निराली है और आपका अस्तित्व महान है, क्योंकि आपके अंदर एक अपार प्रेम है, बहुत करुणा है आपके अंदर। और जो इंसान ईश्वर को समर्पित कर देता है, ईश्वर उसके जीवन की डोर अपने हाथ में ले लेते हैं, फिर वो अपने आप चलाते हैं सब कुछ अच्छे से। तो आपको कभी भी किसी भी चीज़ के लिए कभी भी बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। बस मेच्योरिटी से, ठीक है, मेच्योरिटी से, पेशेंस के साथ ईश्वर पे ट्रस्ट रखना, विश्वास रखना, सब अच्छा होगा। हम्म हाँ, कभी भी आ, किसी के बातों में आकर, बहकावे में आकर भ्रमित मत होना। हमेशा अपनी इंट्यूशन का इस्तेमाल करना, ठीक है, अपने अंतर आत्मा की आवाज़ सुनना, क्योंकि इन फ्यूचर आपसे चिढ़ने वाले और जलने वाले भी बहुत होंगे कि यार कभी हम इससे आगे हुआ करते थे और आज ये हमसे आगे हो गई, आज ये हमसे आगे हो गया, कैसे? तो वो पता है आपके बहुत करीबी होंगे वो लोग, तो वो आपको गिराने के लिए शाम दाम दंड भेद सब का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन आपको किसी भी कीमत में, किसी भी कीमत में किसी के बहकावे में नहीं आना है। सोच समझ कर डिसीजन लेना, जब भी कुछ भी करना तो उसकी पूरी पहले इन्फॉर्मेशन ले लेना, ठीक है। किसी के साथ जाना, किसी के हाथ का कुछ खाना, इन सब चीज़ों पर बहुत ध्यान रखना पड़ेगा इन फ्यूचर आपको। अब देखो भाई, आने वाले समय के महाराज होंगे ना आप, आने वाले समय की आप महारानी होंगे, तो फिर उस हिसाब से फिर आपका रहन सहन, खान पान भी होना चाहिए। क्या कहते हैं, समझ रहे हैं ना हमारी बात को? तो I hope कि आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में ना सोचें, क्योंकि लोगों का काम कहना ही होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। JAI SHRI KRISHNA। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम।
ओम मणिपद्मे हम, ओम साई राम।